Hello everyone, तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे चानल पे मैं हूँ आपका होस्ट अभी प्रशाद और आज मैं कर रहा हूँ कि आकि इस सल्टॉस का रिव्यू ये सल्टॉस बन अब दे मोस्ट पॉपुलर वेरियंट है क्योंकि ये आपको सबसे जादा दिखेगी ये वेरियंट रोट पे इस प्राइस पॉइंट पे इस वेरियंट में आपको बहुत सारे फीचर दी गई है जैसे कि HTK प्लस इस वेरियंट का नाम है HTX प्लस इस वेरियंट का नाम है पेट्रॉल और मैनूल ट्रांसमिशन में ये आती है और इसमें बहुत सारे चीज दे दी गई है जो कि ये टॉप लेवल कार में ही मिलती है ये एक परफेक्ट कार है आपके घर के लिए हो सकती है इसमें आपको धेर सारे फीचर देती है जैसे कि मैं बता हूँ इंजट से पहले शुरुवात करें 1.5 फीटर का नाचुरली एस्परेटेड इंजन मिलता है इसमें पेट्रॉल में इसमें आपको टॉर्क मिल जाता है एक शोरूम अगर बात करें 15.44 लाक इसकी एक शोरूम है और ऑन रोड आके 17.98 यानि कि लगभग 18 लाक की आसपास हो जाती है 36 गर कोरबा में अगर आप 36 गर से वीडियो देख रहे हो तो description box में आपको नंबर मिल जाएगा आप उस पर चाहो तो call कर सकते हो यह dealer का नंबर है अगर आपको किसी तरह की further inquiry चाहिए या कुछ ऐसे मैंने मिस कर दिया वह आप वहाँ पूच सकते हो अब यह variant है HTX Plus बहुत popular इसलिए मैं कहा रहा हूँ कि बहुत सारे इसमें feature मिल जाते हैं GT Line X Line अगर आप नहीं भी लोगे इसमें आपको वो सारे feature है जो आपको एक normal use के लिए जो चाहिए होती है पावर और इंजन मैंने आपको बता दिया लेंथ अगर बात करें 4.36 मीटर इसकी लेंथ है width 1.8 मीटर और height 1.65 मीटर अगर बात करें wheel base की ना तो 2.6 मीटर इसकी wheel base है काफी लंबी है ये 5-setter vehicle है उसके अलावा ground clearance 190 mm का इसमें आपको मिल जाता है 6 year back बगर है मिलता है इसमें safety में electronic stability control, vehicle stability management, ABS, DBT brake, social load control, all wheel desk, tire pressure mounting system जैसे तेर सारे feature इसमें आपको मिल जाते है boot space इसमें आपको 433-liter का यानि 430-liter का इसमें आपको boot space मिल जाता है और 50-liter का इसमें आपको fuel tank capacity है इसके इसके अलावा तीन साल का इसमें आपको warranty मिलता है company के तरफ से और तीन साल का RSA भी मिल जाता है इसको आप extend कराके 5 साल तक में convert कर सकते हैं अब बात करेंगे इसके design profile की तो इसमें लगभग यह second top variant है इसके ऊपर और दो variant आते हैं like x-line और gt-line करके आती है लेकिन इससे यह नीचे है लेकिन इसमें आपको इतने सारे feature इसमें company प्रोवाइट कर देती है यह जो है वर्दिट हो जाती है मतब HTK plus के बाद यह HTX अगर आपको कुछ-कुछ requirement जादा है panoramic sunroof, leather seat अगर आपको चाहिए तो top में जाने की जरूत नहीं है यह आपके लिए best option रहेगा design profile की बात करें यहां पे आपको dry beam में आपको 3 panel में आपको LED आपको reflected LED आपको मिलता है heat lamp में और यह इसका complete DRL है मैं इसको एक बार जला के आपको दिखा देता हूं यह भी आपको पता चल जाएगा on होने के बाद जो है यह इस तरीके की आपको दिख जाएगी यह जो है computer reflect कर रही है आप देखो गे तो यह जो है 4 चार में आपको जो है इसका फॉग लाम इसमें आपको मिल जाता है फ्रंट में चाप आकिंग सेंसर मिल जाते है complete इस तरीट कोई प्लेसिंग यहां पे है यह आपको कम्प्यूट जे है chrome work में आपको है 3D pattern में यहां पे आपको मिल जाता है किया की ब्रैंडिंग यहां पे की गई है और अच्छा कासा grill भी जो है open है काफी जबरदस्त देखने में लगता है फ्रंट का डिफ्यूजर जह है आपको जो है डिस्क ब्रेक मिल जाता है चारो वील में उसके अलावा अगर बात करें तो यहां पे आपको body color जो है OR VM with turn indicator में के साथ आता है इसके अलावा इधर कुछ ने मिलता है इधर camera अमरा expectation नहीं करो तो अच्छा है और यहां पे chrome finish में इसके आपके door handle मिल जाते है like door handle chrome finish में with request sensor जो की काफी इस color के साथ से काफी अच्छी लग रही है और chrome जो ही यहां पे आपका पतला सा पट्टा जो है यहां के यहां तक यहां तक आता है quarter panel काफी छोटा सा है देखने में काफी cute सा लगता है अगर यहां देखो के यहां पे आपको इसके roof rail यहां दिख जादा sharp नहीं है smooth सा है and होते होते smooth हो जाता है high mounted stop lamp यहां देखने को मिलेगा defogger यहां पे है wiper यहां पर नीचे आपको reverse lamp पिलता है with reflector के साथ में design profile में आपका यहां भी towing hoop दिया हुआ है और यह silver color के पीछे इसका diffuser अपसाइड है 190 mm पाइसका ground clearance से काफी उंचा है पीछे से होना भी चाहिए तभी ground clearance वर्देट होगा पीछे आपको फिर से चार parking sensor मिल जाते है उसके अलावा अ एक छोड़ा सा हुक दिया गया है अब छोटा मोटा grocery जो अगर आप लेके जा रहे हैं तो आप रख सकते हो इस पेर वील आपको one size एक size कम मिलता है इसमें आपको 16 inches के आपको पीछे जो है आपको stepney wheel मिलते है like rim मिलते है partial tray काफी बड़ा है यह देख लो आप काफी बड़ा इसमें partial tray आपको मिल जाता है आप इसको maximum use कर सकते हो उसके अलावा build quality के अगर बात करें तो सभी जो है अब build quality काफी अच्छा दे रहे है पहले पीछे जो है यह वाला food का दे देते थे और से काम चल जाता था लेकिन अब जो है ABS plastic जो है देके थड़ा गाडी को safety rating के काफी अच्छा किया जा रहा है इसके अंदर आपको किया कनेक्ट की सब्सक्रिप्शन भी मिलता है वह आप जहां तीन साल तक मिलेगा उसके बाद आपको फिर से रिचार्ज कराना होगा पाले ओपन करने के बाद आपको सबसे पहले आपको इसको दोर दिखेगा यहां पर complete leather में यहीं fold unfold आप यहीं से कर सकते हैं यहां पर आपको leather seat मिल जाते है ventilation के साथ आपको यहीं चीज कमी है कि इसमें ventilated seat इसमें नहीं मिलता है बस खाली यह leather seat ही मिलता है ventilated मिल जाता तो complete requirement पूरी हो जाती बट कोई गल ने यहां पर आपको height adjustable manually मिलता है जो की काफी सही है उसके अलावा इसका key तो आपको पता ही है इसका key कैसा है natural जो नहीं वाली आई थी celtos के साथ वहीं आपको keys मिलती है अब चलते इसके अंदर बैठते है इसके pilot side बैठने क बाद इसमें और क्या क्या मिलेगा उसके बारे में भी आपन लोग अभी बात करेंगे बैठने के बाद ही जो इसको करते है on तो इसका instrument cluster आपको दिख गया काफी सही instrument cluster complete जो है डिजिटल में है यहां भी इस सारा आपका digital है बस यहां पर चोटा सा TFT पैनल जो है इस जगह आपका दिया हुआ चोटा सा जिसमें आपको टैयर ब्लेशन मानूंटिंग सेस्टेम जाला मालेज कितना दे रहा है ऍज यह ने इधर मिटर हो जायेगा और इधर मिटर हो जायेगा फिर उसके बाद जो है हीट वेगरा है इधर है तेंपरेचर के लिए फ्यूल अगर बात करें, यहाँ पे dual zone AC मिल जाता है, अब देखलो, यहाँ से आप इधर का भी temperature अलग कर सकते हो, इधर का भी temperature अलग कर सकते हो, okay, dual zone AC इसमें आपको मिलता है, उसके अलावा, यहाँ पे आपको wireless pad की placing नहीं है, यहाँ पे wireless pad इसमें आपको नहीं मिलता है, लेकिन 12V का socket यहाँ मिल जाता है, जिसमें आपको कितना watt, 120 watt तक support करता है, और यह USB A type और USB C type, मतलब अच्छा खासा इसमें आपको चीजें मिल रही है, HDX variant है, HDX plus variant है, sorry, यहाँ पे आपका front parking को on करने के लिए, आप इसको press करोगे, तो front parking sensor जो है, on हो जाएगा, और अगर इसको एक बा guideline के साथ में यह guide करेगा आपको, जैसे आप steering को move करोगे, वैसे वैसे यह move करेगा, कि आपकी vehicle किस direction में जाएगी, इसको बोलते है, dynamic guideline इसी को कहते है, यहाँ आपको manual handbrake यहाँ पे दे दिया गया है, तो cup holder के साथ आती है, उसके अलावा अगर देखोगे, तो यहाँ पे आ चोटा सा armrest के अंदर space दिया गया है, जो आप अपने हिसाब से जैसे आप चाहो use कर सकते हो, उसके अलावा armrest भी काफी सही है, जबरदस्त, यहाँ देखो, ambient light आपको इस vehicle में मिल जाएगा, इस variant में मिल जाएगा, आती तो है ही, लेकिन इस variant में आपको ambient light मिल जाएगा, य यह जो 10.25 inches के जो आपको यह जो मिल रहे है, स्क्रीन मिल रहे है, इसमें आपको जो है न, मैं बता दे रहा हूँ, इसमें आपको Kia Connect देखी, यहाँ पर मिल जाएगा, Kia Connect यहाँ पर option दी गई है, आप देख सकते हो, उसके अलावा Android Auto, Apple CarPlay, दोनों इसमें आपको मिल जाता है जो कि मुझको अभी दिखने ही रहे, कहां गया, Android Auto, Apple CarPlay, दोनों इसमें आपको मिल जाता है, जो कि काफी सही है, मतलब अच्छा खासा इसमें आपको feature जो है, मिलने वाला है, यहाँ पर आपको complete cruise control के setup दिये गए है, complete आप cruise control यहाँ से control कर सकते हो, अपना speed maintain करो, और आप M.I.D.s को control कर सकते हो, और अपने infotainment system के control कर सकते हो, यह आपका hazard switch है, उसके अलावा, यहाँ पर auto dimming IR VM मिल जाता है, जो कि काफी सही है, और यह भाई, दबंग, उलोड़ दबंग, यहाँ पर आपको LED में reading lamp मिल जाता है, यह दबा कर रखोगे, तो door open पे light जल जाए इसके अलावा, यहाँ पर आपको panoramic इस variant में sunroof मिल जाता है, जो कि SDK plus में नहीं मिलता है, उसमें आपको छोड़ा सा sunroof दिया जाता है, लेकिन इसमें आपको panoramic sunroof मिल जाता है, जो कि काफी बढ़ा सा है, उसके अलावा अगर देखोगे, तो यहाँ पर आपको vanity mirror मिल जाता है, इसके sun visor में, और यहाँ पर आपको ticket holder मिल जाता है, इसके sun visor में, उसके अलावा, यहाँ आपको एक छोड़ा सा subwoofer की branding की गई है, क्या है, साइद subwoofer यहाँ पर है, मैं confused हो, अगर आपको पता है, तो बताना, यह subwoofer है या नि, उसके अलावा, इसके यहाँ ambient light, यह complete leather में यह finish है, या फिर बेवकूफ बनाया है, बेवकूफ बनाया है, leather नहीं है, soft अच्छ है, उसके अलावा, यहाँ पर आपको start stop का यहाँ पर button है, उसके अलावा, यहाँ पर traction control के button है, यहाँ पर आपको idle start stop का button है, यानि ट्राफिक में जाओगे, neutral करके छोड़ तो गाड़ी बंद हो जाएगे, जैसे ही clutch लोगे, तो गाड़ी फिर on हो जाएगे, और यह level करने के लिए, head lamp को level up, down करने के लिए, इस event इसका जो है, यह नीचे है, एक अलका बड़ा है, यह थोड़ा design अच्छा है, silver color की यहाँ पर garnish की गई है, और इसके चारोत तरफ गा को मिलेगा, अब यहाँ अगर देखोगे, तो यहाँ पर आपको simple एक windows के control है, यहाँ पर आपको leather finish वही वाली मिलती है, यहाँ भी आपको complete leather finish, piano black यहाँ पर है, silver color की garnish यहाँ पर लिगी गई है, door handle में, यह आपको एक extra दिया गया है, लेकिन काफी सोस समझ के sun blind को यूज कर यहाँ पर speaker grill दिया गया है, अच्छा खासा seat का, comfort मुझको पता है, अच्छा खासा मिलने वाला है, ओके, थोड़ा सा यह नीचे जो ही space कम है, लेकिन हलका लगता है seat आगे जाएगा, मैं confirm नहीं हूँ, हलका सा seat आगे जाएगा, पक्का ही जाएगा, यहाँ पर आपको height adjustable, आपको seat belt भी मिलता है, यह भी सही है, एक तरह से देखा जातो, अब पीछे अगर आप देखोगे, तो पीछे यहाँ पर AC vent मिल जाता है, AC vent के साथ, सबसी important चीज क्या है, गर्मी में leather से smell आता है, जब heat जादा पड़ेगा, जब गर्मी अभी जैसे पड़े रही थी, कितना 50, 2.8 गया था कि कितना गया था, maximum, गुजरात में आए थिंग, तो इस condition में गाड़ी complete जो है एकडम अंदर से बर्ण होने लगती है, leather जो है smell करता है, उस condition पे यह सारे feature जो है काम आते है, यह जो इसका air purifier है, इसके अंदर के smell को खतम करेगा, जो अंदर के environment में जो bacteria चीज है, यह हर एक vehicle में होनी चाहिए, I think so, मेरे क्याल से, उसके अलावा यहाँ पे grab handle, soft closing नहीं है, बट ठीक है, यहाँ पे आपको LED में आपको light lamp मिल जाता है, जो कि काफी सही है, उसके अलावा यहाँ पे armrest है, armrest के अंदर आपको 2 cup holder भी मिलता है, मेरा चेक्कियों पहल पीछे या नहीं complete 5-seater यह vehicle complete बनती है, क्योंकि कहने के लिए 5-seater सब कोई बोलते हैं, लेकिन यह address नहीं देते हैं, लेकिन इसमें cell house में आपको मिल जाता है, जो कि काफी सही बात भी है, उसके अलावा यहाँ पे किसी और तरह की missing तो कुछ नहीं है, यहाँ एक छोड़ा स आती है, और धेर सारे luxurious feature के साथ आती है, तो अगर आप plan अगर कर रहे हो, अच्छा लाक आपका budget है ना, तो यह आपके लिए सबसे best होगी, और इसमें आपको each and everything, जो आपको चही है, regular use के हिसाब से, वो आपको सब कुछ हिसमें मिल जाता है, काफी सही यह vehicle है cell house की, तो वी variant आप ले सकते हैं, तो आप भी hero बन जाओ गए, तो फिर मिल ते हैं फिन नेक्स वीडियो में, फिल्हाल के लिए, बाबाए